दोस्तों अगर आप भी भारतिये महिला अंडर 19 टीम की बड़ कप जीत से खुस हैं तो हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजेगा दोस्तों अंडर 19 भारतिये महिला टीम ने विश्चु कप जीत कर इतिहासी रच दिया लेकिन उसके बाद कुछ ऐसा भी करा कि पूरे मैदान में आज 700 करोड देश वासियों को उन पर गर्व होगा और वो बाद के देख आपके भी आखे नम हो जाएंगी आखिरकार दोस्तों भारतिये महिला क्रिकेट टीम ने किस प्रकाफ सेलिबरेट किया आपको पूरा वीडियो में दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि भारतिये महिला टीम को सेम दर्जा मिलना चाहिए पूरसों के बराबर तो कमेंट में जरूर बताएं जी हाँ दोस्तों पूरी दुनिया में क्रिकेट को अगर सबसे ज़्यादा पूजा जाता है तो वो हमारा देश भारत है लेकिन इस बार अंडर नाइंटीन में महिला ने वर्ड कप में जंडे गार दिये दोस्तों इतिहास में पहली बार हुआ है भारतिये महिला टीम ये कारनावा नहीं कर पा रही थी लेकिन इसका फाइनल मुकावला जब खेला गया तो सैफाली वर्मा की कप्तानी के अंडर भारतिये किसी महिला टीम ने आखिरकार बाजी मार ही ली साउथ अफरीका में ये अंडर नाइंटीन विश्चुकब चल रहा था जहां पर एक के बाद एक टीमों को हरा कर सीडी चड़ते हुए हमारी भारतिये महिला टीम इंगलेंड से बिढ़ने के लिए फाइनल में पहुँची जाती है तो नजारा कुछ ऐसा था जिसे देखक अगर हर एक भारतिये की छाती चौड़ी हो जाएगी दोस्तों आज भारतिये महिला टीम ने इंगलेंड महिला टीम को ऐसा हस्र किया जो किसी ने सोचा नहीं था 68 रन पर 10 विकेट ले डाले और 18 ओबर के अंदर उन्हें आलाउट ही कर दिया इस बीच कप्तान सैफाली बर वर्ड कप को अपने नाम कर लिया और दोस्तों जैसे ही वो वर्ड कप जीत गई तो पूरे मैदान में हर कोई भावुक था सपोर्टिंग स्टाफ से लेकर सभी खिला और फिर उन्होंने एक फैंस से भारतिये जंडा लेकर पूरे मैदान का चक्क्र लगाया और पूरे वि देगा और उसमें हमारी मुख महिला टीम खेलेगी लेकिन अंडर 19 टीम का यह जो देखकर लगता है कि अब तो वो टीम भी विश्वक जीत जाएगी लेकिन आप उनकी जीत को 10 में से कितने नमबर देंगे और क्या कहना चाहेंगे कमेंट में जरूर होता हैं दोस्तों और ह हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा